कोरोना की वेक्सिन को लेकर इंटर नेशनली और नेशनली किस तरह की खबरे हां रही हैं आज दुनिया में भी और Дेश में भी जैसा अब आपको प्रेजेंटेशन में पूरा डिटेल मताए गया और आखरी दौर पर वैक्सेन के काम पहुचा है। भारत सरकार हर डवलपन्ट कर बारी किसे नजर रख़े हुई हैं नहीं है। हम सबके संपर्ग में भी हैं और अभी यह तैय नहीं है कि वैक्सेन की एक डोज होगी, दो डोज होगी यह तिन डोज होगी यह भी तैने हैं कि इसकी किमत कितनी होगी उसकी किमत कितनी होगी यह कैसे होगी यह अभी भी इन सारी चीजों के सवालों के जवाब हमारे पास नहीं है क्योंकि जो इसके पर आने हैं दुनिया में जिस प्रकार की corporate world भी है उनका भी competition है दुनिया के देशों के भी अपने अपने डिप्लोमेटिक इंटर्स होते हैं डबली हो से भी हमें इंतजार करना पड़ता है तो हमें यह इन चीजों को वैस्विक संदर महीं आगा बढ़ना पड़ेगा हम इंडियन डेवलपर्स और मैनिफेक्टर के साथ भी हमारी जो भी टीम काम कर देए यह पूरी तरह संपर्ग है कि अवा ग्लोबल रेगुलेटर्स अन्य देशों की गवर्मेंट्स मल्टिनेटर इंस्टिटूशन्स और साथी इंटरनेशनल कंपनीज सभी के साथ जितना संपर्ग बढ़ सके जितने रियल टाइम कम्मिनिकेशन हो इसके लि एक एक देशवाजी का जीवन बच्चे अब वैक्सिन आने के बाद भी हमारी प्रास्पिक्ता यह होगी कि सभी तक कॉरोना की वैक्सिन पहुँचें उसमें तो कोई विवाद हो जी नहीं सकता है लेकि कॉरोना की वैक्सिन से जुड़े भारत का अभियान अपने हर नाग सभी को हर सरकार को हर संगर्षन को एक जूठ हो करके कोडिनेशन के साथ एक टीम के रूप में काम करना ही पड़ेगा साथियों वैक्सिन को लेकर भारत के पास जैसा अनुभव है वो दुनिया के बड़े-बड़े देशों को भी नहीं है हमारे लिए जितनी जरूरी है स्पीड है उतनी ही जरूरी है सेप्टी भी है भारत जो भी वैक्सिन अपने नागरिव को देगा वो हर वैग्यानिक कसोड़ी पर खरी होगी जहां तक वैक्सिन के डिस्ट्रिबुशन की बात है तो उसकी तयारी भी आप सभी राज्यों के साथ मिलकर के की जा सके रही है वैक्सिन प्रात्मिक ताके आधार पर किसे लगाई जाएगी यह राज्यों के साथ मिलकर कर यह मोटा मोटा खाका भी आपके सामने रखा है कि अगर इस पकार से डब्ली एचो ने जो कहा है हम चलते हैं तो अच्छा है लेकिन फिर भी ये निर्णे तो हम सब मिल करके ही करेंगे कि इस हुझाव का महत्व इसमें बहुत रहेगा क्योंकि आखिरकर उनको अंदाज है कि उनके राजमें कैसे होगा हमें कितनी अतिरिक्त कोल्ड स्टोरेज की जरूरत रहेगी मुझे लगता है कि राज्यों ने इस पर अभी बल दे करके ववस्ताइं खड़ी कर देना शूरू कर देना चाहिए कहां कहें संभव होगे उसके पैरामिटर्स क्या होगे उस पर हमें यहां से सुचना है तो डिपार्टमेंट को चली गई है लेकिन इसको अब इंप्लिमेंट करने के हमने रेडी रखना पड़ेगा और जरूरत पड़ी तो अतिरिक सप्लाई भी सुनेश्चित की जाएगी और इसका विस्तुर्ट प्लान बहुत जल्द ही राज्य सरकारों के साथ मिल करके ताई कर दिया जाएगा हमारी राज्यों की और कहिंदर की टीम साथ लगाता और वो बात्चित कर रहे हैं काम चल रहा है कि इंदर सरकार ने राज्यों से कुछ समय पहले आगरग किया था क स्टेट लिवर पर एक स्टेरिंग कमिटी और यह वं स्टेट और डिस्टिक लेवल पर टास्पोर का और मैं तो चाहूंगा कि ब्लॉक लेवल तक हम जितना जल्दी ववस्ताइं खड़ी करेंगे और किसी ने किसी एक वेक्तिक को काम देना पढ़ेगा इन कमिटियों की र ओनलाइन ट्रेनिंग होती है वो भी शुरू हो हमें हमारा रोज मरा के काम के साथ कौरोना से लड़ते लड़ते भी इस एक व्यवस्ता को भी वेक्सित तुरंद करना पड़ेगा यह मेरा आगरर हैगा जो कुछ सवाल आपने कहे हैं कौन सी वेक्सिन कितनी किमत में आएगी यह भी तरह नहीं है मुल भारती वैक्सिन अभी दो मैदान में आगे हैं लेकिन बहार के साथ मिलकर के हमारे लोग काम कर रहे हैं दुनिया में जो वैक्सिन बन रही हैं बेबी मैनुफेक्शिनिंग के लिए भारत को के लोगों के साथ ही बात कर रहे हैं कम्पनियों के साथ लेकिन इन सारे विश लोगों को उसका rejection आता है, आज भी आता है, भी साल के बाद भी आता है, तो ऐसा इसमें भी संभव है, निर्ने वज्ञानिक तराजु पर ही तोला जाना चाहिए, निर्ने उसकी जो authorities है, उन authorities के certified व्यवस्था से ही होनी चाहिए, हम लोग समाज जीवन की चिंता करते हैं, ले व्यवस्था के तहज जो चीज आती हैं, आखिर कर उसी को ही स्विकार करना पड़ेगा, और उसको स्विकार करके हम आगे चलेंगे, लेकिन मैं आप से आगर करूंगा, कि आप के मन में जो योजना हो, खास करके वैक्शिन के समन में, किस प्रकार से आप delivery नीचे तक ले ज राज्यों का अनुभव बहुत एहमियत रखता है, क्योंकि वहीं से ये चीज आगे बढ़ने वाली है, और इसलिए मैं चाहूंगा, कि आपका बहुती एक प्रकार से प्रोयक्टिव पार्टिसिपेशन इसमें बने, यही मेरी अपेक्शा है, लेकिन मैंने पहले ही कहा, व सबसे दिख्वेस्ट,